हेलो दोस्तों, good morning all of you. कैसे हैं आप सब? आज एक नई वीडियो के साथ आप सबको फिर से एक बार वेलकम करती हूँ मेरे चैनल के ऊपर। आज मैं दो चीज़ दिखाने वाली हूँ। पहले तो मैंने एक महीना पहले जो प्लांट सिंडर के ऊपर लगाई थी वो फ्लावरिंग नहीं हुई थी और ये देख सकते हैं वो फ्लावर, शायद ये इसका आईडी मैंने क्लियर करने के लिए इस फ़ोटो को लगाई थी। कुछ लोगों ने इसको इन्फेशंस फारा कहा और कुछ उनको रंगोत्सव भी कह रहे हैं, लेकिन मैं कंफर्म नहीं हूँ इसका आईडी क्या है। अगर आपको पता है तो बता बता देंगे कमेंट करके तो अच्छा होगा। और इसके रूट के नीचे आप लोग देख सकते हैं तीन तीन वेसल सूट निकले हुए हैं। जो भी मैं प्लांट के अंदर फर्टिलाइज़र डालती हूँ उसका बेनिफिट सारा कुछ मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ, ताकि आप भी अच्छी तरह जो न्यूली प्लांट ग्रो करना चाहते हैं और जो भी समझते हैं कि गुलाब हम हम हमारे लिए उगाना मुश्किल है, तो उनके लिए ये चीज़ बेहतर हो जाए, ताकि उनको अच्छी तरीके से आ, समझ आ जाए कि आप इजीली कैसे रोज़ उगा सकते हैं अपने terrace के ऊपर और ये प्लांट के ग्रोथ कैसे हम बेहतर बनाए। आज जो मैं टॉपिक लेकर आई हूँ, मैं एक ऐसे चीज़ के ऊपर डिस्कस करने वाली हूँ, ताकि बहुत सारे चीज़ें तो है हम लोग डालते हैं न्यूट्रिशन जो है, जो भी फर्टिलाइज़र हम चाहे वीक में तीन बार हो, दो बार हो, जिनको भी जितना आ, सहज होता है वो उसी हिसाब से फर्टिलाइज़र तो डाल देते हैं। क्या हमें ये चीज़ एक चीज़ पता है कि जो भी हम फर्टिलाइज़र प्लांट के अंदर दे देते हैं, क्या प्लांट सारे फर्टिलाइज़र सारे न्यूट्रिशन अपने अंदर ले पाता है? ये हमें नहीं पता होता है। लेकिन जैसे कि मान लीजिए कोई ह्यूमन बॉडी हो, आ, अगर आपके पेट ठीक होंगे तो आप जितना भी खाना खाएंगे इजीली आप उसको डाइजेस्ट कर पाएंगे। अगर आपके पेट ख़राब हो तो आप उसको इजीली डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे, या भूख नहीं हो तो आप कुछ भी खाना दे दीजिए अच्छा सा, आप नहीं खाएंगे। इसी तरह प्लांट जो होता है उसके अंदर जो एक्टिविटीज़ होती है रूट के नीचे, वो क्या होता है कि जो भी फर्टिलाइज़र हम डालते हैं वो सारी फर्टिलाइज़र को नहीं ले पाता है, यानी कि जो भी न्यूट्रिशन उनको चाहिए वो, वो सबको नहीं ले पाता है। तो वैसे क्या चीज़ हमें रूट के अंदर देना चाहिए, जो भी हम न्यूट्रिशन या जो भी हम फर्टिलाइज़र डालते हैं, जितने बार वीक में हो सकता है हम उसके अंदर देते हैं, तो वो सारे न्यूट्रिशन को अपने अंदर लेकर अपनी ग्रोथ को बढ़ा सकता है। और वो प्लांट दूसरे प्लांट से अलग होता है जो प्लांट सारे न्यूट्रिशन ले पाता है। और इसी चीज़ के ऊपर हम आज डिस्कशन करने वाले हैं, तो वो क्या चीज़ है, तो चलिए वीडियो को लास्ट तक देखते हैं ताकि ये चीज़ आपको समझ आ जाएगा। तो वो आज का जो टॉपिक है वो Mycorrhyza के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ।
इसको स्पेशली हम Mycorrhyza fungi भी कहते हैं। ये एक तरह का बैक्टीरिया या मान लीजिए फंगस होता है जो गुड फंगस के हिसाब से ये रूट के नीचे से काम करता है। मार्केट में बहुत सारे ऐसे Mycorrhyza अवेलेबल होते हैं जो एक्स्ट्रा हम उसको रूट के अंदर डालते हैं। तो मैं जो use करती हूँ ये उत्कर्ष की ब्रांड के आता है भामजोल एल, जो कि ये प्राइस थोड़ा रीज़नेबल है और इसको महीने में आप एक बार प्लांट के अंदर डाल सकते हैं। पहले जो है हम इसकी बेनिफिट्स जान लेते हैं। ये Mycorrhizal fungi की जो बेनिफिट्स होती है ये बहुत सारे बेनिफिट्स करता है प्लांट के ऊपर। जैसे कि मान लीजिए ये प्लांट के अंदर देने से क्या होता है कि प्लांट जब अपना खाना बनाता है, कुछ एक्सेस खाना रूट के थ्रू निकाल देता है, उसी शुगर को, उसी प्रोटीन को ये फंगस अपने आप लेकर रूट के नीचे से पड़े रहते हैं और एक प्रोटेक्शन एरिया जैसे जाली टाइप के जिसको हाइफी कहते हैं ये बना लेते हैं और जो भी हम फर्टिलाइज़र डालते हैं उसको वो रूट तक अवेलेबल करा देती है। और दूसरी जो चीज़ होती है, ये अगर मिट्टी के अंदर आपके मान लीजिए कोई प्लांट लगा हो तो मिट्टी को भुरभुरा करते हैं और नमी बनाए रखते हैं, जैसे कि मॉइस्चर मेंटेन होकर रहता है। मान लीजिए आप दो तीन दिन तक पानी नहीं देते हैं, लेकिन प्लांट इसी की वजह से स्ट्रेस में नहीं आता है, प्लांट अच्छे से ग्रोथ होता रहता है। और एक ये खास बात होती है कि ये रूट के अंदर जो ऑक्सीजन सप्लाई होता है इसको बेहतर बनाता है और इम्यूनिटी को बूस्टअप करता है। जैसे कि प्लांट के अंदर कम बीमारियाँ लगते हैं और प्लांट बीमारी से अपनी बचाव करने के लिए जो इम्यूनिटी पावर होती है इसका बूस्टअप होती है। और तीसरा चीज़ ये होता है कि मान लीजिए आप जो भी फर्टिलाइज़र डालते हैं, अगर ये प्लांट के अंदर फर्टिलाइज़र आप डाल देते हैं, मान लीजिए ये रूट से थोड़ा दूर पड़े रहता है, तो ये फंगी क्या करते हैं उसको रूट तक अवेलेबल करा देते हैं, ताकि जो भी फर्टिलाइज़र का जो न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है तो वो तत्व ज़्यादा से ज़्यादा रूट को कैसे प्लांट के अंदर मिल पाए, तो ये उसको हेल्प करते हैं ताकि प्लांट जो अपनी ग्रोथ है अप, अच्छी से बढ़ा सके। और आप देखेंगे जो प्लांट के अंदर आप Mycorrhizal fungi आप ऊपर से एक्स्ट्रा डालोगे तो लगभग एक महीना लग जाएँगे ये फंगस क्रिएट होते होते। अच्छी तरह अपनी जाल बनाने के लिए जो टाइम उनको लगता है लगभग एक महीने से ऊपर, लगभग पच्चीस, बीस पच्चीस दिन तो लग जाते हैं। तो दोबारा इनको आप जब डालेंगे तो लगभग आप बीस दिन के अंदर एक बार डालेंगे। तो इसको देने का जो प्रोसेस है, जो आप प्लांट के अंदर आप उसको कैसे डालेंगे, तो एक एम एल एक लीटर पानी में घोल बना लीजिए।
उसको आप चाहे तो एक प्लांट के अंदर एक लीटर पानी डाल सकते हैं, या अगर प्लांट आपका छोटा है तो हाफ हाफ लीटर करके दो प्लांट के अंदर आप डाल सकते हैं। और इसी तरह आप इसको महीने में चाहे एक बार भी दे सकते हैं। और मार्केट में तो बहुत सारे Mycorrhyza फंगस के नाम से बहुत सारे चीज़ मिलता है, लेकिन वो बहुत ही कॉस्टली होता है। और जैसे कि आता है टाटा कंपनी का, बहुत सारे ब्रांड यहाँ मैंने लिस्ट रख दी हूँ, जो भी आपको सूटेबल हो आप परचेस कर सकते हैं और इसको अपने प्लांट के अंदर यूज करके आप बेनिफिट पा सकते हैं। और ये प्लांट के अंदर देने के बाद क्या आ, मतलब रिज़ल्ट आपको आ, मिला है तो आप चाहे तो उसको कमेंट करके मुझे ज़रूर बता सकते हैं। और इसको ऊपर से हम क्यों देते हैं, क्योंकि जो प्लांट ज़मीन के अंदर लगे होते हैं, ज़मीन के अंदर जो Mycorrhizal फंगस होती है वो तो पहले से ही होते हैं, लेकिन जो पॉट में हम लगाते हैं, पॉट में हमें उनको क्रिएट करना, ऊपर से क्रिएट करना पड़ता है ताकि हम प्लांट की जो ग्रोथ होती है इसको कैसे बेहतर बना सकें। और आप देखेंगे जो प्लांट के अंदर आप एक्सेस इसको use करेंगे, दूसरे प्लांट के हिसाब से इसका ग्रोथ बहुत ही बेहतरीन होता है। और आप इसको करके देखेंगे, नोटिस करेंगे, तभी आपको ये चीज़ पता चलेगा। और आप अपने प्लांट के अंदर जितने भी फर्टिलाइज़र डालते हैं, महीने में महीने में जितने बार भी आप फर्टिलाइज़र डालते हैं, उसका जो बेनिफिट है इसको आप महीने में एक बार use करेंगे ताकि जो भी फर्टिलाइज़र का जो जो गुणवत्ता होती है, जो न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है, तो ये प्लांट को इजीली अवेलेबल करा देंगे। और इसका जो ग्रोथ होती है वो दूसरे प्लांट से बहुत ही मतलब हंड्रेड परसेंट बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों जो भी चीज़ें मैं करती हूँ अपने प्लांट के अंदर, वो सारी चीज़ें मैं चैनल के थ्रू आप लोगों के पास पहुँचाती हूँ। अगर आपके प्लांट सिंडर के ऊपर है तो एक चीज़ का आप ध्यान रखिए, अभी गर्मी स्टार्ट होने वाली है। गर्मी तो स्टार्ट मॉर्निंग में जो धूप होती है बहुत तेज़ धूप होती है, तो तीन बार अगर आपके प्लांट सिंडर पे है, तीन बार सावरिंग करिए। और इस Mycorrhizal fungi को आप महीने में एक बार आप उसको रूट प्लांट के अंदर आप डाल सकते हैं और अच्छी ग्रोथ लेना चाहते हैं तो। तो जो भी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ वो अपने प्लांट के अंदर करती हूँ, बेनिफिट मिलता है तभी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर, करती हूँ।
दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। आज के लिए इतना ही, thank you.